नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे nifty, bank nifty, fin nifty के बारे में, साथ साथ बात करेंगे मार्केट के अपने अगले मूव के बारे में और बताएंगे कि किस तरीके से आज हमने इंट्राडे में ट्रेड करके कुछ पच्चीस हजार के आसपास का प्रॉफिट किया। जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में जो हमारे ट्रेड थे उसके बारे में डिस्कस करूंगा, कहां कहां पे हमने आज सेलिंग करी, किस किस जगह पे बाइंग करी, किस तरीके के पैटर्न्स देखे, जिससे आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में स्टार्ट करूंगा और सबसे पहले मैं लेके जाऊंगा nifty के चार्ट में, बट उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करिएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे nifty की। अगर आप nifty का चार्ट देख रहे हैं तो nifty में आपको कुछ देखने को मिलेगा कि मार्केट में आज एक गिरावट देखने को मिली और ये गिरावट कल हमने एक्सपेक्ट भी करी थी और आपको एक लेवल भी दिया था कि भाई इस लेवल के नीचे अगर बाजार जाता है तो आप क्या कर सकते हैं, सेलिंग करके चल सकते हैं। अब आज क्या हुआ कि बाजार आया नीचे और यहाँ पे बेसिकली हमने क्या था, bank nifty में सेलिंग पोजीशन बनाई थी, वो एक अलग बात है। अब उसके बाद क्या हुआ, जब बाजार में एक फॉल देखने को मिला तो आज पंद्रह मिनट के चार्ट पे एक पैटर्न देखने को मिला। इस एरिया को मैं थोड़ा सा जूम करूंगा और यहां पे अगर आप देखेंगे तो ये एक पैटर्न देखने को मिला पंद्रह मिनट के चार्ट पे, जिसको बोलते हैं बुलिश हरामी पैटर्न। दोस्तों आज ये वाला मैसेज सबसे पहले हमारे Chart Analysis चैनल के Telegram Channel पे आपको मिल गया होगा। ये जब बुलिश हरामी पैटर्न बना था, बुलिश हरामी पैटर्न दोस्तों इसको बोलते हैं, बुलिश हरामी पैटर्न क्या होता है, इसको जापानीज में बोलते हैं प्रेग्नेंट वुमन, ठीक है। और बुलिश हरामी पैटर्न का इंपैक्ट बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। अब यहां पे हमने क्या करा था, अपनी बाइंग की पोजीशन बनाई थी, 19,490 के आसपास बाइंग की पोजीशन बनाई थी और उसके बाद बाजार में एक बड़ी तेजी देखने को मिली और मार्केट 19,650 के आसपास गया। और अभी जो क्लोजिंग अगर आप देख रहे हैं तो 19,630 640 के आसपास की क्लोजिंग आपको देखने को मिलेगी। तो ये जो बड़ी मूवमेंट बाजार में आप देखने को मिली थी उसका सबसे कारण, पहला कारण क्या था, ये एक बुलिश हरामी पैटर्न देखने को मिला था और इस बुलिश हरामी पैटर्न की वजह से हमने बाइंग करी थी। अब ये तो हो गया कि चलो ठीक है जी सर, आप तो, आप तो बाद में बता रहे हैं, आपने तो होने के बाद बता दिया। तो एक काम करता हूं, मैं आपको ना Telegram Channel पे दिखा देता हूं। काफी लोगों को ऐसा लग रहा होगा, तो जो लोग नए हैं उनको भी ऐसा लग रहा होगा। तो मैं क्या करता हूं, अपने Chart Analysis वाले चैनल पे ले जाता हूं और Chart Analysis वाले चैनल पे आज हमने मॉर्निंग में ही मैसेज कर दिया था और अपने जो ट्रेड्स थे, जो मैंने ट्रेड बनाया था उसके बारे में भी डिस्कस किया था। तो यहां पे मैं आपको डायरेक्टली bank nifty का, आ, माफ कीजिएगा, nifty का चार्ट आपको दिखा देता हूं जो हमने आज भेजा था। ये देखिएगा, ये आप देख रहे हैं दोस्तों, इसको मैंने जूम कर दिया। तो ये जब बुलिश हरामी पैटर्न बना था, जब रेट चल रहा था nifty का 19,480 के आसपास, ये आप देख रहे हैं इसका प्राइस चल रहा है, तो ही हमने लिख दिया था nifty बुलिश हरामी पैटर्न 15 मिनट्स के चार्ट पे। तो ये इंडिकेशन हमने यहाँ पे दे दी थी और उसके बाद हमने खुद इसमें बाइंग का ट्रेड लिया था और ये जो मेरा ट्रेड था वो यहाँ पे मैंने मेंशन भी कर दिया था कि मैंने यहाँ पे उन्नीस हज़ार पाँच सौ की कॉल ली थी nifty में और 250 क्वांटिटी ली थी। आपको पता है 250 क्वांटिटी कम क्वांटिटी में काम क्यों कर रहा हूं, क्योंकि आपको पता है कि एक सीरीज लेकर आ रहा हूं जिसमें छोटे से फंड से मैं काम करके उसको बड़े फंड में कन्वर्ट कर रहा हूं। और उसके बाद मेरा तब जब लॉस चल रहा था वो सात सौ रुपए का लॉस चल रहा था। तो ये ट्रेड मैंने क्या करा था, nifty में लिया था। उसके बाद मैं दिखाऊंगा कि मैंने कितना पैसा बनाया उसके बारे में बताऊंगा। और दूसरा यहाँ पे bank nifty का चार्ट भी मैं आपको दिखाना चाहूंगा। bank nifty के चार्ट पे भी अगर आप देखेंगे तो थर्टी मिनट के चार्ट पे एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न देखने को मिल गया था। जब bank nifty का रेट चल रहा था forty four thousand six seventy के आसपास। और मैं जल्दी से bank nifty का चार्ट भी आपको दिखा देता हूं, फिर लास्ट में आपको बताऊंगा कि अगला मूव मार्केट का क्या रह सकता है। तो जल्दी से जाएंगे bank nifty के चार्ट पे और bank nifty का चार्ट भी मैं आपके सामने दिखा देता हूं। इसका दोस्तों 30 मिनट का चार्ट दिखाऊंगा क्योंकि इसमें जो पैटर्न बना था वो 30 मिनट के चार्ट पे देखने को मिला था। तो यहां से मैं इसका 30 मिनट का चार्ट आपके लिए यहाँ पे लगा देता हूं। ये हो गया जिसका 30 मिनट का चार्ट। एरिया को थोड़ा सा हम यहाँ पे जूम करेंगे और आपको डिटेल में उसकी पूरी एनालिसिस करके बताएंगे। दोस्तों मैं डिटेल में इसलिए बता रहा हूं, उसका रीजन सबसे बड़ा ये है क्योंकि ताकि अगली बार आपको कोई भी पैटर्न देखने को मिलता है इस तरीके का तो आपको पता हो जाए कि मेरे को ट्रेड किस तरीके से बनाना है। अब अगर देखेंगे तो bank nifty में एक पैटर्न बना था जिसको बोलते हैं bullish engulfing pattern. Bullish engulfing अभी मैंने आपको Telegram Channel पे दिखाया था, Telegram Channel पे कि इसका भी मैसेज हमने जो bank nifty का मैसेज भी हमने Telegram Channel पे भेज दिया था। तो Telegram Channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे, जो Chart Analysis होती है हम वहां पे भेजते हैं, वहां पे किसी तरीके की टिप वगैरह नहीं देते, ना उसको प्रमोट करते। जो मेरे खुद की ट्रेड है, जो मैं ट्रेड बना रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप भी उसको कॉपी करो, जो भाई मेरे ट्रेड है मैं सीधा सीधा दिखा रहा हूं, क्योंकि हमें खुली किताब जो लगता है वो हम करते हैं। अब उसके बाद क्या हुआ, अगर आप bank nifty को देखेंगे तो bank nifty 44,900 के ऊपर भी गया था और क्लोजिंग देखेंगे तो 44,850 के आसपास की इसकी क्लोजिंग भी हुई है। तो इसमें भी अगर आप देखेंगे तो 200 पॉइंट से 200 पॉइंट के ऊपर की तेजी हमें देखने को मिली है। जब मैंने nifty bank nifty के दोनों ट्रेड बनाए थे तो वहां पे ये दोनों मैसेज मैंने कर दिए थे। तो उस टाइम मेरा जो प्रॉफिट हो रहा था वो 6000 के आसपास था। 6000 का नहीं था एक्चुअल में, मॉर्निंग में मैंने एक सेल का ट्रेड बनाया था और उसके बाद फिर मैंने दोनों सेल का ट्रेड कवर करके दोनों बाइंग पोजीशन बनाई, तो टोटल प्रॉफिट मेरा 6000 का हो रहा था। और लास्ट में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे, मैं आपको अपना डैशबोर्ड दिखा देता हूं, क्योंकि लास्ट में मैंने अपना प्रॉफिट जब बुक करा तो प्रॉफिट बुक करते समय तो मेरा जो प्रॉफिट आ रहा था वो आ रहा था पच्चीस हजार चार सौ पैंतालीस रुपए का। ये आप देख सकते हैं पच्चीस हजार चार सौ पैंतालीस का मेरा लास्ट में प्रॉफिट देखने को मिला। तो पच्चीस हजार से ज्यादा का प्रॉफिट हुआ। मैंने अपनी पोजीशन को होल्ड करा और अभी मेरी कोई पोजीशन नहीं है, अभी मैंने सारी पोजीशन से एग्जिट कर दिया है। तो किस तरीके से आज पहले सेल करके काम किया, फिर उसके बाद बाय करके ट्रेड बनाया। रीजन इसका क्या था, पंद्रह मिनट के चार्ट में बुलिश आरएमई पैटर्न बना था, bank nifty में थर्टी मिनट के चार्ट में बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न देखने को मिला था। दोनों में अच्छी खासी तेजी देखने को मिली। बट मैटर ये नहीं करता कि आपने ठीक है जी पैटर्न देख के ट्रेड कर लिया, मैटर ये करता है कि आपने अपने ट्रेडिंग में, यानी कि आप, आप जो पैटर्न्स देख रहे हैं उसमें कितना कॉन्फिडेंट है और कितना कॉन्फिडेंट होके आप उसमें कितना प्रॉफिट ट्रेल करते हैं। क्वांटिटी मैटर नहीं करते। अभी मैं कह रहा हूं आपको पता है कि हमारी सीरीज है, छोटे फंड से काम कर रहे हैं, पच्चीस तीस हजार का फंड यूज किया था दोस्तों इसमें मैंने और पूरे डबल पैसे आ गए।
तो कहने का मतलब अभी भी मैं बोलूंगा फंड मैटर नहीं करता। काफी लोगों के मैसेज आते हैं या कॉल करते हैं, सर फंड बहुत कम है। मैं कितना फंड है? कह रहा बीस हजार तीस हजार। मैं बहुत अच्छा काम हो सकता है बीस तीस हजार से भी कम नहीं होता। सर क्या मैं दस लाख रुपए का जुगाड़ करके ट्रेड कर लूं? सर पांच लाख रुपए ले आऊं? भाई पांच लाख दस लाख रुपए लाने से कुछ नहीं होगा। बड़ा फंड लेकर आओगे जल्दी मार्केट से एग्जिट हो जाओगे। रीजन उसका क्या है, मैटर करता है कि आपका एक्सपीरियंस, आपकी एक्सपर्टीज क्या है। आप छोटे पैसे को बड़ा बनाने की कोशिश करो, बड़ा पैसा लाके बड़ा पैसा नहीं बनता दोस्तों, छोटे पैसे से बड़ा पैसा बनाया जा सकता है। क्योंकि जब आप मान लो दस हजार से बीस हजार से भी काम कर रहे हैं और छह महीने में आपने नुकसान भी कर दिया, तीन महीने में नुकसान कर दिया, वो तो दस हजार बीस हजार रुपए आपको सिखा के जाएगा। जब आप सीख जाएंगे तब आप बड़ा फंड लेकर आ सकते हैं। बट आप स्टार्टिंग में बड़ा फंड से काम करेंगे पांच लाख दस लाख रुपए से, जब उसका नुकसान हो जाएगा, आपको नॉलेज तो हो जाएगी मार्केट में, तब पैसा लगाने के लिए आपके पास नहीं होगा, फिर आप इधर उधर उधार मांगोगे या लोन लोगे। तो देखो फंड भी मैटर नहीं करता, मैटर करता आपकी नॉलेज, आपकी नॉलेज किस लेवल की है। और अगर आपकी नॉलेज अच्छी है, आपका Technical Analysis अच्छा है, तो तब भी आप छोटे फंड को बड़े फंड में कन्वर्ट कर सकते हो। ये सीरीज जो मैं लेकर आया हूं ये आप लोगों के लेकर आया हूं, ऐसा नहीं कि मैं ढाई सौ लॉट से काम करा है, माफ कीजिएगा टू फिफ्टी क्वांटिटी से काम किया है। मैं टू फिफ्टी की जगह ना दस हजार क्वांटिटी में भी काम कर सकता हूँ, बहुत बड़ी बात नहीं है, मैं कर सकता हूँ। और मैं प्रॉफिट भी दिखा सकता हूँ कि भाई तीन लाख चार लाख का प्रॉफिट, बट उससे आपको क्या लेना देना है यार। अगर मैं तीन चार लाख रुपए कमा रहा हूँ उससे आपको कोई लेना देना नहीं है। आप मेरे से रिलेट तब करोगे कि हाँ यार इस बंदे ने क्वांटिटी करी थी हमारी जितनी, हम जितनी क्वांटिटी में काम करते उतनी क्वांटिटी में काम करके इसने बड़ा पैसा कमाना है, तो उससे आप कहीं ना कहीं रिलेट होगे, उससे आप कहीं ना कहीं एजुकेट होगे। आपको पता है दोस्तों कि मेरे जो भी ट्रेड है अपने मैं टेलीग्राम चैनल पे भेजता हूं, और उसके बाद मेरा जो फाइनल प्रॉफिट था वो भी मैंने यहाँ पे भेजा। तो मेरे सारे ट्रेड आपको पब्लिक टेलीग्राम चैनल में मिलेंगे, और पब्लिक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन पे, उसको ज्वाइन करना मत भूलेगा। उससे बेटर Chart Analysis आपको मिलेगी और बेटर आपको जो मेरे ट्रेड्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। अब यहां पे मैं एक इंडेक्स के बारे में बात करने वाला हूं और इसका एक लॉन्ग टर्म व्यू आपको दूंगा। और nifty bank nifty की अगर मैं बात करूं कि यार अगला मूव क्या हो सकता है, तो मैं कहूंगा अभी आप अब, अभी आप अगले मूव का वेट मत करिए। एक्चुअल में बेसिकली अभी बाजार क्या है, बाजार में गिरावट देखने को मिली, आज एक रिकवरी देखने को मिली। बट अगर हम इसके बड़े टाइम फ्रेम की बात करें, डेली चार्ट की बात करें, वीकली चार्ट की टाइम टाइम फ्रेम की बात करें, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम में एनालिसिस करते हैं, उसमें भी कुछ भी सेटअप देखने को नहीं मिल रहा। अभी बेस्ट तरीका पता है क्या nifty bank nifty में काम करने का, पंद्रह मिनट थर्टी मिनट का चार्ट देखो, पैटर्न बने ट्रेड कर दो, one is to one, one is to two पे निकल जाओ, बस। अभी यही करो। अभी स्कैल्प कर सकते हो, स्कैल्प तो नहीं बोलेंगे, स्कैल्प हो गया कि दस पंद्रह पॉइंट लेके निकल गए, इसमें one is to one, one is to two का टारगेट लेके निकल जाओ और पोजीशन को कैरी आप होल्ड मत करना अगले दिन के लिए। अभी बाजार ऐसा है क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम में कोई सेटअप नहीं मिल रहा है, और बड़े टाइम फ्रेम में सेटअप नहीं मिलता तो पंद्रह पंद्रह मिनट के चार्ट पे काम करके छोटा छोटा प्रॉफिट लेके अभी एग्जिट कर लो, क्योंकि बाजार अभी इस तरीके का है। जब बाजार होगा प्रॉफिट ट्रेलिंग का तो मैं आपको बता दूंगा, तो आप प्रॉफिट ट्रेल कर सकते हो। आपको पता है कि हमने प्रॉफिट ट्रेल करके भी अच्छा खासा पैसा बनाया था। अब आ, मैं आपसे बात करूंगा फिन nifty की और इसका एक लॉन्ग टर्म का आपको व्यू देना चाहूंगा, बट उससे पहले मैं लेके जाऊंगा दोस्तों यहाँ पे अपनी ऐप पे, ये हमारी ऐप है और ऐप पे हमारा आपको Technical Analysis का कोर्स मिल जाएगा। अगर आप भी Technical Analysis सीख के अच्छे ट्रेडर बनना चाहते हैं तो सात हजार नौ सौ निन्यानवे का हमारा Technical Analysis का कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। इसमें 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott theory, time frame का combination, demand supply, psychology, price action, money को कैसे मैनेज किया जाता है, ये सारी चीज सिखाई जाती है। साथ साथ इसमें आपको क्या मिलेगा, हमारा एक प्राइवेट Telegram Channel मिलेगा। हमारा एक प्राइवेट Telegram Channel भी है जिसमें मैं ज्यादा से ज्यादा एनालिसिस करता हूँ, ज्यादा से ज्यादा ट्रेड, ट्रेड तो नहीं देता, बट इसमें जो मेरे खुद के ट्रेड्स होते हैं वो मैं शेयर करता हूँ। इसके साथ साथ कोई डाउट है, कोई क्वेरी मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेरा नंबर पर्सनल आपको वहां पे मिल जाएगा। साथ साथ ऑप्शन का भी कोर्स है और Technical Analysis और ऑप्शन का कॉम्बो कोर्स भी मिल जाएगा। अगर आप बेटर Technical Analysis सीखना चाहते हैं और आप टेक्निक मतलब आप ट्रेडिंग में कुछ करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, तो एक कोर्स की तरफ मूव कर सकते हैं। स्क्रीन पे आपको एक नंबर मिल रहा दिख रहा होगा, उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन पे आपका लिंक है, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल अभी जो मैं बताने वाला हूं वो है फिन nifty. फिन nifty में ना आज मैंने कुछ देख लिया, अब क्या देखा वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा। वीकली चार्ट लगाना चाहूंगा दोस्तों फिन nifty का, और यहाँ पे मैं आपके सामने लगा देता हूँ। और यहाँ पे हम 15 मिनट के चार्ट को कन्वर्ट करके वीकली चार्ट पे लेके जाते हैं। एरिया को मैं थोड़ा सा यहाँ पे जूम करना चाहूंगा क्योंकि एनालिसिस आपको जो दिखानी है वो जो पुराने चार्ट भी आपको दिखाने पड़ेंगे, पुराना डेटा भी आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। अब देखो दोस्तों एक चीज है, फिन nifty में अगर आप देखेंगे तो ये क्या था, इसका एक पीक बना था आज से कुछ टाइम पहले, यहाँ पे एक टॉप देखने को मिला था और ये जो रेंज थी वो 19,780 के आसपास थी, 19,800 मान के चलिए आप। उसके बाद एक बॉटम देखने को मिला, बॉटम देखने को मिला, डबल बॉटम देखने को मिला, बाजार में तेजी आई। फिर उसके बाद यहाँ पे कहीं ना कहीं इसने एक रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पे एक बॉटम देखने को मिला और उसके बाद फिर से इसने जो पुराना रेजिस्टेंस लेवल था उसको ब्रेक कर दिया। अब ब्रेक करने के बाद बाजार ने एक हाई बनाया और हाई बनाने के बाद ये जो रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया और मार्केट आया, फिर nifty आया और इसने इस लेवल को रिटेस्ट करके वापस इस पे एक तेजी आई है। तो मुझे लग रहा है कि ये जो रिटेस्ट हो रहा है बाजार, क्योंकि bank nifty देखोगे तो भी बड़े टाइम फ्रेम पे वीकली भी रिटेस्ट हो रहा है, अगर आप nifty देखोगे वो भी रिटेस्ट करके उसमें थोड़ी रिकवरी देखने को मिली है। सेम चीज हमें फिर nifty में देखने को मिला है। अभी कहना चाहूंगा ये मैं एनालिसिस वीकली चार्ट पे कर रहा हूं, 5 10 15 मिनट के चार्ट पे नहीं कर रहा, तो भाई इस एनालिसिस के बेस पे कॉल वॉल मत बाय कर लेना। ये एक लॉन्ग टर्म व्यू मैं आपको बता रहा हूं कि बाजार का क्या रह सकता है। अगर आप बात करें तो यहाँ पे इसने एक सपोर्ट लिया है और सपोर्ट के बाद फिर से इसमें एक तेजी देखने को मिल सकती है। और जो फिलहाल अभी फिन nifty ने हाई बनाया था, जिसके मैं बात कर रहा हूं 20,666 का, तो मुझे लग रहा है कि वो लेवल जल्दी से अचीव हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों कि अभी रिटेस्ट के बाद अपना जो पुराना लेवल है ये बहुत जल्दी ये मीट कर सकता है। तो फिन nifty की काफी लोग एनालिसिस के बारे में पूछते रहते हैं, भाई फिन nifty का बताओ, काफी लोग फिन nifty में काम करते हैं, लॉन्ग टर्म में इसका व्यू जानना चाह रहे थे, तो मैंने लॉन्ग टर्म का व्यू आपको फिन nifty का बता दिया है। बाकी दोस्तों और भी एनालिसिस आपको हमारे हमारे Telegram Channel पे आपको मिलती रहती है। बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिनके बारे में मैंने डिस्कस भी करा था आपसे, जैसे आईसीआईसीआई बैंक, टाटा मोटर, इनके बारे में बताया था। टाटा स्टील का एक प्राइवेट Telegram Channel पे भी एक Chart Analysis करी थी, उसमें भी हमारा टारगेट आया था। ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको हमारे पब्लिक Telegram Channel में मिलती रहेगी, इसलिए कहता हूँ पब्लिक Telegram Channel जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि एक 10-12 मिनट की वीडियो में मैं बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में नहीं बता पाऊंगा। तो आशा करूंगा दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ दोस्तों कमेंट करना मत भूलें कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है, हमारे जो डेली के प्रॉफिट्स हैं वो आपको कैसे लग रहे हैं, आप किस तरीके से उसे कनेक्ट कर रहे हैं, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। तो आशा करूंगा आज की वीडियो को पसंद आई होगी। आज की वीडियो में यहीं पर समाप्त करता हूं। धन्यवाद।